प्रिय भाई और बहनों, आज का शुभ संदेश के लिए आप सभी को हम स्वागत करते हैं।
स्वर्ग में महिमा इच्छा पूरी होवे इस भूलोक के अंदर।
स्वर्ग में महिमा इच्छा पूरी होए इस भूलोक के अंदर।
शीश नवाए जय ललकारे।
शीश नवाए जय ललकारे।
वही हमारा परमेश्वर है, वही हमारा परमेश्वर है।
आज का संदेश प्रभु के दास नेल्सन थॉमस मुंबई से बांटा जाएगा। प्रार्थना के साथ सुनिए।
प्रभु परमेश्वर की स्तुति हो। थोड़ी देर के हमारे मनन के लिए आइए पढ़ेंगे यूहन्ना का सुसमाचार तीन अध्याय तीसवा पद। John's Gospel chapter three verse thirty. अवश्य है कि वो बढ़े और मैं घटूं। यूहन्ना का सुसमाचार तीन अध्याय सत्ताईसवां पद से लेके छत्तीस पदों में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले की बातचीत को, आवाज को हम सुनते हैं। हम जानते हैं यीशु मसीह के जन्म के छह महीने पहले यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का जन्म हुआ था। परमेश्वर ने उसको एक विशेष सेवकाई देकर भेजा कि मसीह यीशु के आगमन के लिए रास्ता तैयार करे, लोगों को तैयार करे। मन फिराव का प्रचार उसने किया। जो लोग पापों को कबूल कर कर मन फिराया, वे यूहन्ना के द्वारा बपतिस्मा लिया। और हम पढ़ते हैं प्रभु यीशु मसीह का भी इस यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले ने बपतिस्मा दिया। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला अपने ही चेलों को, यहूदी लोगों को यीशु का परिचय कर कर दिया। देखो वो परमेश्वर का मेमना जो जगत का पापों को उठा ले जाते हैं। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के कई शिष्यों ने उनके पीछे हो लिए, लेकिन कुछ लोग यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के साथ रहा। वो भी अपनी सेवकाई आगे कर चलाया और यीशु मसीह भी अपनी सेवकाई शुरू किया। यूहन्ना का एक चेला बीच में पूछता है, हम पढ़ते हैं उसका छब्बीसवां पद का अंत में, सब लोग उसके पास आ रहे हैं। किसके पास? यीशु मसीह के पास। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले के चेला इस बात को देखकर उनके मन में लगता है निराशा आया कि सभी लोग यीशु मसीह के पीछे चलते हैं। ये बात को सुनकर सत्ताईसवां पद से लेकर छत्तीस पदों में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला बराबर उसको समझाते हैं। उनका जवाब को हम देखता है। इन वचनों में यीशु मसीह के संबंध में उनका अंतिम गवाही को हम पढ़ता है। उन अंतिम गवाही का सारांश है जो तीस पद में हम पढ़ते हैं। क्या पढ़ा? अवश्य है कि मैं वो बढ़े मैं घटूं। अवश्य है कि वो बढ़े मैं घटूं। बहुत ही विचार करने का एक भावना को हम यहां देखते हैं। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाले का वो जो विचार, यीशु मसीह बढ़ना चाहिए, मैं घटना चाहिए। He must increase but I must decrease. ये जो विचार, ये जो दृष्टिकोण हर विश्वासी को चाहिए। हमारा एकमात्र लक्ष्य यीशु मसीह की महिमा, उनके नाम की बढ़ोतरी और उनके नाम का जय जयकार होना चाहिए। और हम अपने आप को नम्र करना चाहिए और अपने आप को पीछे करने में खुश रहना चाहिए। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला यहां बताते हैं उसका कारण, किस कारण से यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला चाहते हैं कि वो बढ़े और मैं घटूं। उन कारणों को देखेगा तो हमें भी समझ में आएगा कि प्रभु ही बढ़ना चाहिए, उनका ही नाम श्रेष्ठ बनना है, हम घटना है, हम नीचे या पीछे जाना है। चार मुख्य बातें हम जल्दी से जल्दी देखेंगे। सबसे पहले हम पढ़ते हैं सत्ताईस और अट्ठाईस पदों में इस प्रकार वो कहते हैं, कहता है कि यूहन्ना ने उत्तर देते हुए कहा, जब तक किसी मनुष्य को स्वर्ग से ना दिया जाए तब तक वो कुछ भी प्राप्त नहीं कर सकता। तुम स्वयं मेरी साक्षी देते हो कि मैंने कहा था मैं मसीहा नहीं हूं, परंतु उनके आगे भेजा गया हूं। यूहन्ना एक बात को बराबर समझा कि परमेश्वर पिता ने उनको भेजा है, एक विशेष कार्य सौंप कर भेजा है और वो कार्य यीशु मसीह का परिचय करके देना है। जब इस बात का हमें पक्का निश्चयता है, परमेश्वर ने मुझे भेजा, मैं अब जहां हूं प्रभु की इच्छा में हूं, प्रभु ने मुझे रखा है, प्रभु ने मुझे ये स्थान दिया है, ये सेवा दिया है, ये काम दिया है।
हमारे मन में फिर डर नहीं आएगा, शक नहीं आएगा और हमारे मन में हिम्मत रहेगा। हम घमंड करने का, अपने आप को बढ़ाने का भी परिश्रम नहीं करेंगे। जब आप परमेश्वर की इच्छा पर रहेंगे, जब हम परमेश्वर की इच्छा पूरा करने का मन रहेंगे, तो हमें फिर अपने आप को बढ़ाने का जरूरत या विचार नहीं आते हैं। और दूसरी बात, इकतीसवें पद में हम समझते हैं कि क्या बोलते हैं इकतीसवें पद में, जो ऊपर से आता है वो सबसे बढ़कर है, जो पृथ्वी से है वो पृथ्वी का है। यीशु मसीह के बारे में यूहन्ना को बिल्कुल निश्चयता था कि वो स्वर्ग से आया है, स्वर्ग की सच्चाई वो सिखाता है। बत्तीसवें पद में ऐसा भी कहते हैं, जो कुछ उसने देखा और सुना है वो उसकी साक्षी देता है। मैं तो पृथ्वी से हूं, मैं तो पृथ्वी की बात बताता हूं, लेकिन यीशु मसीह स्वर्ग से आया, स्वर्गीय बातें सुनाते हैं, स्वर्ग की सच्चाई सुनाते हैं, और वो महान है, वो परमेश्वर है, स्वयं परमेश्वर है। वो बात को वो कबूल करते हैं और उनके अधीन हो जाने के लिए उनको बिल्कुल खुशी है, क्योंकि वो स्वर्ग से हैं, प्रभु है स्वयं। तीसरी बात हम देखते हैं 29 में, उनतीसवें पद में वो क्या बोलते हैं, ऐसा कहते हैं, दुल्हा वही है जिसकी दुल्हन है। कहने का मतलब वो बोलते हैं अपने आप को, मैं दुल्हे का मित्र हूं, वो दुल्हा है, वो स्वामी है, मैं उनकी आवाज सुनकर आनंदित होता हूं। वो है प्रभु, वो है स्वामी। मेरा काम था उनका परिचय कर कर देना, मेरा काम था लोगों को बताना, देखो परमेश्वर का मेमना। लोगों ने सुन लिया, लोग उसके पीछे हो लेते हैं। मैं खुश हूं, उनकी महिमा हो। प्यारो, जब हम प्रभु की महिमा, प्रभु के नाम के ऊंचाई हमारा पसंद होता है, उसी में हमारी खुशी होते हैं, वो एक बहुत ही आशीषित बात होते हैं। हमारे आनंद का विषय ये होना चाहिए, हमारी उन्नति नहीं बल्कि उसकी उन्नति हो, हमारी बढ़ोतरी नहीं उनकी बढ़ोतरी हो। अंतिम में हम देखते हैं पैंतीस पदों में यीशु मसीह बोलते हैं, पिता पुत्र से प्रेम करता है, उसने उसी के हाथ सब कुछ सौंप दिया। जो पुत्र पर विश्वास करता है अनंत जीवन उसका है। पिता ने सारा अधिकार यीशु मसीह को दे दिया।
अनंत जीवन देने के लिए जो कोई इस पर विश्वास करेगा उसको अनंत जीवन, मुक्ति और धार्मिकता प्रदान करने के लिए। और उतना भी नहीं, नीचे लिखा है दंड देने के लिए। परमेश्वर का प्रकोप उन पर रहेगा जो विश्वास नहीं करेगा। दूसरे शब्दों में अन्य जगह में लिखा है, मनुष्य जाति के पाप के बदले दंड देने का भी, न्याय करने का भी अधिकार यीशु मसीह को दिया गया है। कुल मिलाकर ये जो चार सच्चाइयां यूहन्ना बराबर समझा, बोला देखो लोग मेरे पीछे हो लेने का जरूरत नहीं है, मेरी बड़ाई होने का जरूरत नहीं है, मुझे और ऊंचे स्थान जाने का जरूरत नहीं है, मुझे और आदर सम्मान की आवश्यकता नहीं है। जो काम के लिए मैंने आया, मैंने मेरा काम पूरा कर दिया, बस काफी है, मैं घटूं वो बढ़े। मेरे प्यारे भाई बहन, कि आप खुशी से, ईमानदारी से कह सकते हैं, मैं घटूं वो बढ़े। क्या हम कोशिश करते हैं प्रभु के नाम में अपने आप को बढ़ाना, बड़ा, बड़ा दिखाने का, प्रभु के नाम में अपनी महिमा बढ़ाने का, दिखाने का? प्रभु की महिमा ही हमारा उद्देश्य हो, प्रभु के नाम को ऊंचा करना ही हमारा एकमात्र लक्ष्य हो। यूहन्ना के साथ हम हमेशा ये कहते रहे कि वो बड़े, मैं घटूं। He must increase but I must decrease. प्रभु वचनों से मैं सहायता करे। प्रभु के नाम की स्तुति।